गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel healing pearls 777 में। आइए देख लेते हैं आज के दिन के लिए आपके एंजल्स आपको क्या गाइड करना चाहते हैं, क्या बताना चाहते हैं और क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप मेरे वीडियोस देखते हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ कर लीजिए। और, और अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप उस फॉर्म को भर सकते हैं। आपका जो भी जवाब आएगा वो आएगा आपकी ईमेल पे। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक भी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं आज की रीडिंग को। आपके लिए जो पहला कार्ड है यहाँ पे है यू आर गिफ्टेड का। You are very intelligent and talented. आपसे यहाँ पे आपके एंजल्स कह रहे हैं आपका पूरा फोकस होना चाहिए अपने ऊपर, अपने टैलेंट्स के ऊपर और अपनी स्किल्स के ऊपर। यानी कि जिन भी चीज़ों में आप अपनी योग्यता दिखा सकते हैं, साबित कर सकते हैं, उन चीज़ों के ऊपर ही आपको भरोसा करना चाहिए, क्योंकि ये आपके पास में गिफ्टेड हैं, आप इंटेलिजेंट हैं, आप टैलेंटेड हैं, यानी कि आप में कार्य करने की क्षमता है। कुछ भी करें, लाइफ का कोई सा भी एरिया हो, आज के दिन फोकस सिर्फ रहना चाहिए अपने टैलेंट के ऊपर, अपनी बुद्धिमानी पे, अपनी बुद्धि पे, अपनी स्किल्स पे, अपनी कार्य क्षमता के ऊपर। अगर अपने ऊपर फोकस रखेंगे, अपने आप को गिफ्टेड महसूस करेंगे तो ही उस एनर्जी को ले पाएंगे। आपके लिए जो यहाँ पे दूसरा कार्ड है लाफ्टर का, you need a good laugh, यानी कि आज का दिन बहुत अच्छा है अपने आप को हंसते मुस्कुराते हुए बिताने के लिए। आपसे कहा भी जा रहा है कि आज के दिन अगर आप कुछ भी करना चाहते हैं, जैसे कि आप अपनी स्किल्स पे फोकस करेंगे, अपने टैलेंट पे फोकस करेंगे, उसी तरह से एक, एक लाइट मोड में रहिएगा, हंसी मजाक के मोड में रहिएगा, या फिर कुछ भी हो जाता है उसको एक ना हल्की तरह से ही लेने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे कुछ ऐसी बात है कि अगर कुछ भी ऐसा होता है जिसमें आपको थोड़ा सा भी तनाव महसूस होता है या तनाव की बातें होती हैं, तो कोशिश आपको यही करनी है कि उसको थोड़ा अलग अंदाज में लें और कहीं ना कहीं अपने आप को हंसी खुशी के अंदर ही रहने दें। यानी कि एक लाइट मोड एनर्जी के साथ में काम करेंगे तो दिन अच्छे से बीत जाएगा। हालांकि बहुत स्ट्रेसफुल टाइम चल रहा है, कभी कोई परेशानी कभी कोई परेशानी समझा जा सकता है, लेकिन आपके एंजल्स कह रहे हैं आपको एक हंसी की भी ज़रूरत है। आपसे कहा जा रहा है कि यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है इस कार्ड के द्वारा कि think about the people and things you are grateful for, यानी कि आप उन चीज़ों के ऊपर ध्यान रखिए जिन चीज़ों की वजह से, जिन लोगों की वजह से या जिन लोगों के होने की वजह से आप खुद को आभारी महसूस करते हैं, थैंकफुल महसूस करते हैं कि अगर वो लोग आपके जीवन में हैं तो आपका जीवन अच्छा है। जो चीज़ें, जो लोग, जो सिचुएशन आपके जीवन में है जो अच्छी हैं, उनके लिए आभारी होना तो बनता ही है। यानी कि आज के दिन ना अपने आप को एक कर्स वाली एनर्जी में नहीं लेके जाना है कि आ, हमारे साथ ये बुरा हो रहा है, हमारे साथ ये गलत हो रहा है, या लाइफ हमारे साथ अच्छा नहीं कर रही है। थोड़ा सा अपने आप को इस तरह की अगर एनर्जी से आप दूर रखेंगे ना और अपने आप को एक ग्रेटिट्यूड की एनर्जी में रखेंगे तो आपके लिए सब चीज़ें थोड़ी सी आसान हो जाएंगी। ये इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि जब हम अपने आप को कर्स करने लगते हैं या अपनी सिचुएशंस को, अपने लोगों को या जिन भी हाल और हालातों को, तो उसमें कहीं ना कहीं ना एक ऐसी एनर्जी क्रिएट हो जाती है जिससे एक्सपीरियंसेस भी ना बाद में आपको फिर वैसे ही होते हैं। और यहाँ पे आपके लिए जो कार्ड है Tarot कार्ड से, पहला कार्ड है डेविल का। आपसे कहा जा रहा है कि अपने टैलेंट के ऊपर भरोसा करना है, अपने ऊपर आपको जैसे भरोसा करना है। ये कार्ड बताता है ऐसी आ, कोई ऐसी आदत की बात, कोई ऐसी एडिक्शन की बात या किसी इस तरह के बंधन की बात जिसमें आप आपका एक आकर्षण है या फिर आप उसके अंदर बंधे हुए हैं। तो आपसे यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि जिन भी बंधनों में आप बंधे हुए हैं, आप में बहुत कुछ करने की क्षमता है उस जगह, उस सिचुएशन के अंदर, क्योंकि आप ऑलरेडी टैलेंटेड और इंटेलिजेंट हैं। तो अपनी, जैसे कि कहा गया है, आप अपनी इंटेलिजेंस के ऊपर भरोसा कीजिएगा, आप गिफ्टेड हैं। अगर आपको किसी रिलेशन के अंदर, किसी सिचुएशन के अंदर कोई इंट्यूशन हो रही है उसको ज़रूर सुनिएगा। किसी बात के अंदर अगर आपको कोई रेड फ्लैग्स मिल रहे हैं या फिर आपको कोई चेतावनियाँ मिल रही हैं काफ़ी समय से, उसकी तरफ भी आपको फोकस जरूर करना चाहिए। यहाँ पे आपके लिए जो कार्ड है पेज ऑफ पेंटाकल्स का, ये कार्ड आपसे कह रहा है कि फोकस्ड एनर्जी के साथ में काम करेंगे और जो भी आपने अब तक सीखा हुआ है उसको एक्सपीरियंस में लाने का दिन आ चुका है। यानी कि आज के दिन में जो आपके पास पहले से है उसका ही इस्तेमाल करना है। अगर आप किसी तरह की कोई न्यू बिगनिंग करना चाह रहे हैं, ये कार्ड आपसे कह रहा है जरा थोड़ा सा रुक जाइए, थोड़ा सा वेट कीजिए, हो सकता है किसी प्रकार का कोई रिस्क हो। नया काम अगर कोई शुरू करना चाह रहे हैं तो पहले थोड़ी सी रिसर्च और कर लीजिए, थोड़ी सी जानकारी और जुटा लीजिए, उसके बाद ही किसी काम को करने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे मैं इस कार्ड को आपके लिए क्लियर करूंगी कि ये आपसे एक्चुअली कहना क्या चाहता है, किस सिचुएशन के लिए कहना चाहता है। ओके, द हर्मिट का कार्ड है यहाँ पे, दोनों ही मेजर अरकाना के कार्ड हैं। आपसे कहा जा रहा है कि किसी भी चीज़ को स्टार्ट करने से पहले एक एनालाइजेशन करना ज़रूरी है, यानी कि गंभीरता से सोचना ज़रूरी है आप में से कुछ लोगों के लिए किसी भी विषय के संदर्भ में। यानी कि आप किसी भी टॉपिक पे अगर कुछ करना चाहते हैं नया, चाहे आप पढ़ाई के लिए कर रहे हो, अपनी अगर आप अपनी एजुकेशन के लिए कुछ कर रहे हैं, अपने व्यापार के लिए कुछ कर रहे हैं, अपने किसी रिश्ते के लिए कुछ कर रहे हैं, अपनी हेल्थ के लिए कुछ कर रहे हैं, थोड़ी सी रिसर्च और ज़्यादा चाहिए। यानी कि जवाब आपको अंदर ही मिलेंगे। अगर आप अगर आपको लगता है कि आप रिस्क ले सकते हैं तो आपसे कहा जा रहा है आपको गाइडेंस सुननी चाहिए, आपको अपने वेल विशर्स की सुननी चाहिए और एकदम से कोई कदम उठाने से बचना चाहिए। यानी कि आप अगर कोई भी नया काम आज के दिन स्टार्ट करने जा रहे हैं, कोशिश कीजिएगा कि पहले थोड़ा सा आप रिसर्च कर लें, उसके बाद ही आप उस काम के अंदर या उस स्टेप को आप उठाने की कोशिश करें। आज के दिन जो कुछ भी होता है, जैसा भी होता है, सिर्फ और सिर्फ अपने ही टैलेंट्स के ऊपर विश्वास करना है। अपने टैलेंट्स पे विश्वास करेंगे तो आपके लिए चीज़ें आसान हो जाएंगी। और जैसे कि यहाँ पे कहा भी गया है आपसे, फोकस एनर्जी के साथ में आपको काम करना है और आपको एक हंसी की ज़रूरत रहेगी तो हंसने मुस्कुराने की कोशिश कीजिएगा। अपने आसपास के माहौल को भी थोड़ा सा हल्का करने की कोशिश अगर करेंगे तो उससे भी आपको बहुत सारी हेल्प मिल जाएगी। तो देखते हैं चैनल चैनल मैसेजेस में से कौन से मैसेजेस आपके लिए आ रहे हैं यहाँ पे। ओके, आपके लिए जो पहला मैसेज है ट्रस्ट का, आपको ट्रस्ट करना चाहिए अगेन खुद पे, जैसे कि आपसे कहा भी गया है कि अपने आप पे ट्रस्ट कीजिए। आपके लिए मैसेज है रेन का। ये रेन किसी के लिए खुशियों की भी हो सकती है और रेन का मौसम अगर आपके यहाँ पे है तो रेन भी हो सकती है, लेकिन जैसे कुछ लोगों को रेनी जो सीज़न होता है, वेदर होता है, अच्छा लगता है। यहाँ पे वेट का मैसेज है, डेफिनेटली ये मैसेज इसके साथ में जाएगा, आपको वेट करना चाहिए। फील का मैसेज है, आपसे कहा जा रहा है जो भी सिचुएशन आपकी लाइफ में है, अगर आपको उसमें कुछ भी फील होता है, अगर स्पेसिफिकली रेड फ्लैग्स फील होते हैं तो ज़रूर आप अपनी सिचुएशन को देखने की कोशिश कीजिएगा। लाइट का मैसेज है, आपके सामने बहुत सारी सिचुएशन ऑलरेडी क्लियर हैं, आप अनजान अनजाने या अंधेरे में नहीं हैं।
क्योंकि यहाँ पे जो जितने भी कार्ड्स हैं आपके लिए हैं ब्राइट कार्ड्स। फॉलो का कार्ड है, फॉलो कीजिए अपनी इंट्यूशंस को, जो भी आपसे वो कहने की कोशिश कर रही हैं। ट्रुथ का यहाँ पे आपके लिए मैसेज है, आपको कुछ सिचुएशंस में अपनी ट्रुथ देखने की ज़रूरत है और ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आपके लिए यहाँ पे लाइट भी है और ट्रुथ भी है और यहाँ पे आपके लिए फील भी है। यानी कि आपको अपनी किसी ट्रुथ को फील करना है और आपको उसको लाइट एनर्जी में देखना है और ट्रस्ट करना है यूनिवर्स पे और फॉलो करनी है अपनी इंट्यूशन और वेट करना है किसी भी बड़े डिसीजन के लिए। तो ज़रूर देखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज है किसी के लिए किसी चीज़ के बारे में। तो अगर आप कुछ भी अपने साथ ये रेजोनेट महसूस कर पा रहे हैं तो थोड़ा सा अवेयर रहिएगा। आपके लिए यहाँ पे मैसेज है कॉन्शियस एफर्ट का। डेफिनेटली यहाँ कॉन्शियस एफर्ट लगेंगे क्योंकि यहाँ पे पेज ऑफ पेंटाकल्स का कार्ड प्रैक्टिकल अप्रोच की बात करता है। विलिंग का मैसेज है, अगर अपनी सिचुएशन बदलना चाहते हैं या लाइफ में हैप्पी रहना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा विलिंग भी आपको होना ही पड़ेगा। आपके लिए मैसेज है सेलिब्रेट लाइफ का। डेफिनेटली ये लाफ्टर वाले मैसेज के साथ में जाएगा। लाइफ को थोड़ा सा सेलिब्रेट कीजिए अगर बहुत ज़्यादा सीरियस हो रही हैं तो। यहाँ पे आपके लिए मैसेज है ट्विंस का। तो ट्विंस का यहाँ पे मैसेज है, ट्विन फ्लेम भी हो सकते हैं यहाँ पे आप में से कुछ लोग। आपके लिए यहाँ मैसेज है रिक्वेस्ट का। यूनिवर्स से रिक्वेस्ट कीजिए कि आपकी कोई ना कोई हेल्प जरूर की जाए। यहाँ पे आपके लिए मैसेज है स्लो का, तो थोड़ी स्लो स्पीड रखिएगा अगर आप कोई तेज़ी से डिसीजन लेने वाले हैं। रिदम का मैसेज है, लाइफ की रिदम के साथ चलिए। कोई डांस कर सकते हैं, कोई म्यूजिक सुन सकते हैं, अपने आप को थोड़ा सा बिजी कर सकते हैं किसी भी ऐसी चीज़ में। प्योरिटी ऑफ हार्ट की ज़रूरत है। थैंकफुल होने के लिए हमेशा ही प्योरिटी ऑफ हार्ट की ज़रूरत होती है, तो बिल्कुल इसको बनाए रखिएगा। आपके लिए यहाँ नेक्स्ट मैसेज है प्रोग्रामिंग का। आपको किसी सिचुएशन को दोबारा से देखने की ज़रूरत है या आपकी लाइफ का कोई सा भी एरिया हो सकता है। यहाँ पे मैसेज है ब्लू का। ब्लू कलर हो सकता है आप में से कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए उनका ब्लू मूड हो सकता है। अगर मूड कुछ ब्लू हो रहा है तो उसे ठीक कर लीजिए, या फिर आपको थोड़ा सा ब्लू स्काई को देखने की नीड है। स्पेशियस का मैसेज है, तो बिल्कुल थोड़ी सी जगह बनाइए किसी चीज़ के लिए, शायद आप में से कुछ लोगों को कुछ मिलने वाला हो नया। रिगेन का मैसेज है, यहाँ पे कुछ ना कुछ आप अपनी लाइफ में रिगेन जरूर करेंगे। मूव ऑन का मैसेज है, आपको मूव ऑन करने की जरूरत है ऐसी किसी भी सिचुएशन में जिसमें आप बंधे हुए हैं। बहुत क्लियर मैसेज है। कंटिन्यू का मैसेज है, जो भी आप कर रहे हैं कंटिन्यूटी से करिए, लेकिन जो भी आपको देखना है उसे सोच समझ के ही कीजिएगा, क्योंकि यहाँ वेट का मैसेज भी है। यानी कि जो कुछ भी आप आज के दिन करना चूज़ करते हैं उसको ये जरूर देख लीजिएगा कि उसमें क्या स्टेप लेना आपके लिए ठीक है और क्या नहीं। साथ ही साथ जितना ज़्यादा आप थैंकफुल एनर्जी के अंदर रहेंगे, ग्रेटफुल वाली एनर्जी में रहेंगे, आप इस दिन की एनर्जी का उतना ही इस्तेमाल कर पाएंगे। तो ज़रूर देखिएगा कि आपके एंजल्स के ये मैसेजेस, ये गाइडेंस और ये ब्लेसिंग्स आज के दिन के लिए किस तरह से आपके काम में आ सकती हैं। और अब आपको पता ही होगा कि वीडियो आठ बजे आ जाता है, तो ज़रूर देखिएगा और इसको प्यार अपना उस टाइम पीरियड में भी दीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा। अपने एंजल्स को कमेंट बॉक्स में थैंक यू कहना नहीं भूलिएगा। आपका इस समय, आपका ये दिन बहुत बहुत शुभ हो। Thank you so very much. God bless you all.